फ्रेंड्स, बरसात का मौसम शुरू होते ही हम गार्डनर्स के दिमाग में यही रहता है कि हम कहीं से भी खूबसूरत फूलों वाले और पत्तों वाले पौधे की कटिंग्स लाके हमारे गार्डन में ऐड करने के। ऐसे ही हमारे गार्डन से ही हम बहुत ही खूबसूरत पत्तों वाले पौधे की कटिंग्स लगा के ढेर सारे पौधे बना सकते हैं। हाय फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल पे Gardening With Elvika. फ्रेंड्स, ये देखिए, ये कोलियस का पौधा है। मेरे पास एक ही कलर का कोलियस का पौधा है। मैंने दो साल पहले इसका छोटा सा कटिंग्स ला के लगाए थे। अभी देखिए, इसमें मेरे पास बहुत सारे पौधे हैं और ये देख सकते हैं आप, इसमें रूट्स भी आ गए हैं। ऐसे ही हमारे बहुत सारे पौधों में ऐसे अपने आप रूट्स आ जाता है। ऐसे ये गुड़हल के पौधे में भी ऐसे ही रूट्स आता है। इस यहाँ से कटिंग्स निकाल के हम इसका छोटी सी छोटी कटिंग भी लगा के ढेर सारे ऐसे खूबसूरत पौधे बना सकते हैं। अगर आपको गार्डनिंग का शौक़ है तो आप कहीं से भी ऐसे छोटी छोटी कटिंग्स ला के लगा के अपने गार्ड अपना शौक़ पूरा कर सकते हैं। और ये देखिए, इसमें आपको बहुत सारे कलर्स में आपको नर्सरी में मिल जाता है, लेकिन मैं नर्सरी से कभी पौधे खरीद के नहीं लाती हूँ। मैं कहीं से भी मेरे फ्रेंड्स के घर से या पड़ोसी के घर से मैं कहीं से भी ऐसे कटिंग्स ला के लगाती हूँ। और ये देखिए, मैंने छोटा सा पापड़ का प्लास्टिक का पैकेट लिया है, उसमें मैंने एक छोटा सा कटिंग लगा है। ये देख और ये देखिए, ऐसे ही मैंने पिछले साल भी ऐसे ही छोटे से छोटे कटिंग्स लगा के बहुत सारे पौधे बनाए हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए, इसका छोटा सा कटिंग नीचे गिरकर यही भी रूट्स आ गए हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए कितने अच्छे रूट्स निकले इसमें। ये मैं छोटा सा कटिंग ऐसे ही लगा सकती हूँ और ढेर सारे पौधे बना सकते हैं। अभी बरसात के मौसम में हम कोई भी कटिंग अभी इस वक्त लगा सकते हैं और कोई भी कटिंग्स हम कैसे भी लगाए तो वो कटिंग्स सक्सेसफुल हो जाता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ऐसे हम ढेर सारे पौधे हमारे गार्डन से ही लगा के, ढेर सारे कटिंग्स लगा के ढेर सारे पौधे बना सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने क्रोटॉन का कटिंग्स भी लिया है, ये भी मैं अभी लगाऊंगी। ये भी मेरे पास एक ही पौधा था क्रोटॉन का, और ये भी मैंने छोटा सा कटिंग लिया है और ये भी कटिंग्स मैं ऐसे ही लगाऊंगी। आप इस वक्त इस बरसात के मौसम में जैसे भी आप कटिंग्स लगाओगे तो वो कटिंग्स सक्सेसफुल हो जाता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने पिछले हफ्ते ड्रेसिना का छोटा सा कटिंग्स यहाँ इसमें लगाया था। अभी मैंने सोचा कि इसको निकाल के कहीं और लगा देती हूँ, लेकिन इसमें अभी छोटे से रूट्स आने लगे हैं, इसीलिए मैं इसको अभी नहीं निकालूँगी। थोड़ी दिन के बाद मैं इसमें से निकाल के कहीं और लगा सकती हूँ। और ऐसे ही हम कभी कैसे भी छोटे से छोटी कटिंग इस वक्त लगा सकते हैं और ढेर सारे पौधे बना सकते हैं। इसीलिए अभी इस बरसात के मौसम में आप भी बहुत सारे कटिंग्स लगा के आपके गार्डन में ढेर सारे खूबसूरत ऐसे पौधे बनाइए। और ये करली क्रोटॉन का पौधा है, ये भी मैंने छोटा सा कटिंग लिया है, ये भी मैं अभी लगाऊंगी। और ये करली क्रोटॉन है, ये भी मेरे पास एक पौधा था, उसी में से मैंने एक छोटा सा कटिंग लिया है, ये भी मैं अभी लगाऊंगी। देखिए मैंने पहले से ही मिट्टी इसमें भर के रखा था। और ये देखिए ये मैंने अभी दो तीन कटिंग्स अभी खूबसूरत पत्तों वाले पौधे की कटिंग्स मैंने लगाए हैं। ये देखिए ये बहुत ही खूबसूरत क्रोटॉन का पौधा है। और ये कोलियस, अगर आपके पास बहुत सारे क्रोटॉन्स और कोलियस है, आप इस वक्त इसकी कटिंग्स अभी लगा के ढेर सारे पौधे बना सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत है ये, आप इंडोर में भी रख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत पत्तों वाला पौधे है। ये देखिए इसका छोटा सा कटिंग भी हम अभी लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स मेरे वीडियो पे बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।